दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Local Garden यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम करने वाले हैं जामुन के पौधे पर आम की grafting. और दोस्तों आपने आम के पौधे पर तो आम की grafting बहुत देखी होगी, लेकिन दोस्तों आज हम करने वाले हैं जामुन के पौधे पर आम की grafting. दोस्तों जामुन के पौधे पर हम आम की grafting इसलिए कर रहे हैं क्योंकि दोस्तों हम जो है अपने गार्डन में अलग-अलग जो है एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं कि कौन से पौधे पर कौन से जो है दूसरे फल लग सकते हैं। तो दोस्तों हमने कुछ ही दिन पहले एक जो है एक्सपेरिमेंट किया था कि हमारे नींबू के पौधे पर हमने जो है एक ही पौधे पर तीन चार वैरायटी की grafting की थी और दोस्तों वो हमें उसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं और उस पौधे पर हमें एक ही पौधे पर तीन चार वैरायटियों के फल खाने को मिलते हैं और दोस्तों वो बहुत ही अच्छे तरीके से पौधा ग्रो भी कर रहा है। तो दोस्तों इसलिए हमने सोचा क्यों ना जामुन के पौधे पर जो है आम की grafting की जाए। तो दोस्तों इसलिए जो है आज हम जामुन के पौधे पर आम की grafting करने वाले हैं। तो दोस्तों हमें नहीं पता है इसका क्या रिजल्ट मिलेगा, लेकिन हम इसके ऊपर जो है grafting करेंगे और देखेंगे कि हमें इसके क्या रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने जो है एक आम के पौधे की ब्रांच ले ली है और दोस्तों हमने आम के पौधे के लिए जामुन का पौधा है इसलिए चुना है क्योंकि जो आम का पौधा है और जो जामुन का पौधा है इन दोनों के जो पत्ते का साइज है और दोस्तों जो फल लगने का समय है वो सेम ही रहता है। तो दोस्तों इसलिए जो है हमने आम की grafting करने वाले। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों grafting करना शुरू करते हैं। दोस्तों grafting करने के लिए हम सबसे पहले जो है हमारे जामुन के जो ग्रीन वाला पोर्शन है दोस्तों उसको हम कट कर लेंगे। दोस्तों क्योंकि ग्रीन वाले पोर्शन पे बहुत ही अच्छे तरीके से जो हमारी grafting है वो सक्सेस होने के चांस उसके ज़्यादा रहते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हैं हमने इसका ग्रीन वाला पोर्शन ही कट किया है। और दोस्तों अब जो है हम हमारे आम के पौधे के जो पत्ते हैं उनको भी इस प्रकार से कट कर लेंगे। और दोस्तों जब भी आप grafting करते हैं, grafting करने के लिए किसी भी टूल का इस्तेमाल करते हैं, आप चाहे चाकू का इस्तेमाल करते हैं या फिर ब्लेड का इस्तेमाल करते हैं, तो आप उसे सैनिटाइज़र ज़रूर कर लें। दोस्तों grafting सूखने का ये भी एक बड़ा मेन कारण रहता है कि हमारा जो टूल है वो अच्छे से क्लीन नहीं हो पाता है और दोस्तों फंगस की वजह से हमारी जो grafting है वो सूख जाती है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हैं हमने जो है इसके पत्तों को हटा लिया है और दोस्तों हमने जो है जामुन के पत्तों को भी हटा लिया था। दोस्तों अब जो है हम इसको वी शेप में इस प्रकार से कट कर लेंगे, जैसे कि हम आम अमरूद किसी भी पौधे पर grafting करते हैं दोस्तों इसको वी grafting कहा जाता है। दोस्तों इस प्रकार से हम इसको वी शेप में कट कर लेंगे। और दोस्तों ये देखिए आप देख सकते हैं इसमें जो है इस प्रकार से इसमें वी का शेप आ गया है। और दोस्तों अब जो है हम जामुन की ब्रांच को भी इस प्रकार से सेंटर में से इसके भी एक चीरा लगा देंगे।
तो दोस्तों हम आपको बता दें कि ये हमारा ग्राफ्टेड प्लांट है, जो कि हम जिस जामुन के पौधे पर हम इसकी grafting कर रहे हैं, इसीलिए हम जो है इसके टॉप पोर्शन पर इसकी grafting कर रहे हैं। आमतौर पर जो है दोस्तों जड़ से नीचे से दोस्तों जो है पाँच या छः इंच के ऊपर हम grafting कर सकते हैं। तो दोस्तों इसलिए हम जो है इसके ऊपरले सिरे पर इसकी grafting कर रहे हैं। दोस्तों अगर हमारी grafting नहीं भी सफल हो पाती है तो हमारा जो जामुन का पौधा है वो अच्छे से ग्रो होता रहेगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हैं हमने जो है दोनों ही ब्रांचों को एक दूसरे में इस प्रकार से फिक्स कर लिया है। और दोस्तों अब जो है इसके ऊपर लगा देंगे हम grafting टेप। दोस्तों grafting टेप आप बिल्कुल टाइट ही बांधें। अगर हमारी grafting टेप है जो लूज रह जाएगी तो दोस्तों तब भी हमारी जो grafting है वो अच्छे से सफल नहीं हो पाती है। और दोस्तों उसके अंदर जो है हवा और नमी जाने, पानी जाने की वजह से जो है वो grafting हमारी फंगस की वजह से ख़राब हो जाती है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम जो है निचले सिरे से grafting को टाइट करते करते ऊपर की साइड जाएंगे और दोस्तों ऊपर से जो है नीचे की तरफ आएंगे। दोस्तों इससे क्या होगा कि हमारी जो grafting है वो बहुत अच्छे तरीके से एक दूसरे में ज्वाइंट हो जाएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमने इसको बिल्कुल अच्छी तरह से टाइट करके और इसके नीचे से इस प्रकार से निकाल के हम इसको टाइट कर देंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है टाइट करने के बाद अब बारी आती है दोस्तों इसके ऊपर पॉलीथीन लगाने की। दोस्तों पॉलीथीन लगाना बहुत ही ज़रूरी है ताकि हमारी जो ब्रांच है उसके अंदर लंबे समय तक जो है नमी बनी रहे और हमारी जो ब्रांच है वो अच्छे से ग्रो हो सके। तो दोस्तों इस प्रकार से जो हम इसके ऊपर पॉलीथीन लगा के और इसको नीचे से एयर टाइट कर देंगे। दोस्तों आने वाले परिणाम जो है हम आपके साथ ज़रूर इसका शेयर करेंगे कि इसका क्या परिणाम निकलता है। और दोस्तों अभी बिल्कुल सही समय है आम के पौधे पर grafting करने का। दोस्तों अभी जो है फरवरी मार्च में आम का पौधा ग्रो करता है और दोस्तों जामुन का पौधा भी अपनी नई ग्रोथ करता है। तो दोस्तों इसलिए हमने जो है इसके ऊपर इसकी grafting की है। मिलते हैं एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।